अजमेर जिला कलेक्टर पर बार्ट 43 से नर्दलिय पार्षत काजल यादव के नित्रत में बार्ड पीडित अपनी मांगों को लेकर कलेक्टर प्रकाश राज प्रोहित को ग्यापन सौप ने पहुंचे जानकारी देते हुए पार्शत काजल यादव ने वताया कि कच्ची बस्ती अशोक नगर भट्टा नगराशेत्र के सन 1975 के बाट पिडिट 14 पट्टा धारकों को अभी तक कपजा नहीं दिया गया है किसी व्यक्ति द्वारा इस्टे लगाने के कारण वर्षों से वहाँ निवास करने वालों को पट्टों के बाद भी कपजा नहीं मिला है पार्षद ने मांग की है कि सरकार जल्द इन्हें कपजा आवंटित कर निशादेगिये समाथ करे जिससे यह वहाँ इस्थाई रूप से निवास कर सके आज हम वाट त्यालि से कच्ची बस्तियों के जो पट्टे का मामला है उसके लिए हैं यहाँ पर हमारे कच्ची बस्तियों के लोगबाग है इन सबके पास में अरिजनल काउगस है अपने पट्टों को लेके इनको पट्टे आवंटित कर दिये गये लेकिन इनको नहीं को संबलाइगा तो वह किसी व्यक्ति विष्जिनस में स्टेड लगा दिया है इसके वजह से इनको नहीं मिला है और अब हमारी मांग ये हैं करेक्टर मोधिय से आप उस पर पूरी कारिवाई करें अच्छे से कारिवाई करें और इनको इनकी जो इनीकी हैं नवी चीज है इनी का पट्टा है इननकी कभजा है वो इनको सम्भला है ताकि लोग देवस्ति रूप से इस्टाएर रूप से माहा रह सकें कुकिन अभी जो वाहर रह रहे रहा है छोटी-चोटी नालियाँ चोटी गलिया नहीं तो बस इनको इन हाख दिल्वाने के लिए हम लोग गुहार लगा रहें कालेक्टर महोद्या से वस जल्द से जल्द हमारी मांग पूरी की गए यहां परिवार हैं पूर्वज भी रहते हुआ हैं फिर इनके पास में इनके हमारा मानना है अब इनके बच्चे आगे जाते वह परिशानी नहीं भूखते जो यह भूख चुगा है मेडिया के माद्यम से बताना चाहता हूं कि हमको कबजा समलाए जाए जल्दी से जल्दी हमको कबजा समलाए जाए हम तो हमारे हम ने तो हमारा जीवन बतीत करिया हमारे बच्चों का बहुत से सुधारे प्रशाशन हमारे बहुत से का बच्चे सुधारे हमारी मांग यह कि कब जल्दी से जल्दी कबजा समलाएं, पट्टे तो दे दियें लेकिन कबजा नहीं समलाएं गए हम कम से कम 1975 से रह रहे हैं, वाँ पर उनिस से उससे पहले के भी रहे रहे हैं तेस आजाद नियों से भी पहले के रहे हैं खबर की हो सत्यता, हो या खबर की अनकही दासता, होगी सच्चाई की वापसी SKV News सच्चाई की वापसी